अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ इस्लामाबाद में जब भी पीटीआई जलसे या कोई भी तकरीब हो ना, हमें जो नज़ फ्रंट लाइन पे जो नज़र आती है ना, एक कारकुन है हमारे साथ, हम उनसे ख़ुद बात करेंगे कि कहाँ से आते हैं और हर तकरीब में हमारे साथ ये शाना बशाना खड़ी होती है मर्दों की तरह। तो इनसे पूछते कहाँ से आए आते हैं ये और इमरान खान के लिए इसके ख़यालात वो ख़ुद बताएगी। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। जी।
मैम, आपका पहले गुड नेम और कहाँ से आते हैं और हर तकरीब में आप नज़र नज़र आती हैं, फ्रंट पेज पे होती हैं, इसकी क्या वजह है?
जी, ऐसा है कि इमरान खान का जो विज़न है उसके लिए मैंने इनके साथ इत्तेहाद किया था और मेरा नाम है आसिया चौधरी। मैंने 52 की कैंडिडेट थी और अभी मैं मेयर ऑफ इस्लामाबाद का इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रही हूँ और पीटीआई से। और यह है कि इमरान खान का जो विज़न है उसके साथ मैं हूँ और जब से मैं इनके साथ आई हूँ तो फिर इमरान खान के की तारीफ़ करनी पड़ती है क्योंकि वो बहुत अच्छा और बहादुर लीडर है। इस तरह का लीडर हमें कभी पहले मिला नहीं है, तो इसलिए हमारा जज्बा और भी ज़्यादा हो गया है। जब भी इनकी कोई कॉल आती है, अभी जैसे आधा घंटा भी नहीं हुआ उन्होंने जो ही हमें कॉल की तो हम लोग हाजिर हो गए। और जो अभी इमरान खान करने जा रहा है, पूरी उम्मत का जो वो लीडर बना है वो इसीलिए कि उसने कलमा हक की आवाज़ उठाई है और हम लोग उसके साथ हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह की ताकत जो है उस पर ईमान है उसका और उम्मत मोहम्मदी को ऐसी लीडर की ज़रूरत है। और ये जो लीडर है इसके लिए पूरी कौम को एक होना चाहिए। कोई भी किसी पार्टी का भी है तो उसमें मतलब पाकिस्तानी जो भी है, जो भी मुसलमान है, जिसका भी ज़मीर ज़िंदा है, उसको इमरान खान का साथ देना चाहिए और सब लोग एक हो जाए ना तो फिर इमरान खान इंशाअल्लाह एक तिहाई अक्सरियत से आएंगे और वो कामयाब होंगे और उनको कभी कोई नहीं हरा सकेगा इंशाअल्लाह। जो उसने फ़ॉरेन पॉलिसी के, के लिए जो आवाज़ उठाई है, आज़ाद फ़ॉरेन पॉलिसी जो है, इससे हमारी पूरी उम्मत के मुसलमानों को फ़ख्र है। और इंसान को ईमान के साथ होना चाहिए, ना कि वो उसका वेंटिलेटर अमेरिका के हाथ में हो, ऐसे नहीं होना चाहिए। जब वेंटिलेटर जो है हमारा अल्लाह ताला की तरफ से है, हम अल्लाह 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 के आसरे पे हैं, पूरी कौम अल्लाह के आसरे पे है। जो भी ईमान वाले लोग होते हैं वो ये नहीं कहते कि
ये ये ल, ये लफ्ज़ तो मेरे ख्याल में खान साहब ने भी यूएन में जब गए थे वहाँ पे इजलास में भी कहा था कि सुपर पावर सिर्फ अल्लाह ही है।
हाँ। हाँ, उन्होंने सुपर पावर सिर्फ अल्लाह है, सुपर पावर कोई भी नहीं है। देखिए, अगर ईमान की ताकत आपके साथ होती है तो कोई आपको हरा नहीं सकता। आपके साथ एक मिसाल है अफ़गानिस्तान की, देखो उन लोगों ने भी सरवाइव किया ना, सिर्फ ईमान की ताकत थी, उनमें जज्बा था, कितनी कुर्बानियाँ दी और अल्लाह ताला ने उनको सुरखरू किया है और उन्होंने अमेरिका का साथ नहीं दिया। देखिए हम एंटी अमेरिकन भी नहीं है, एंटी भारत भी नहीं है, किसी मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है हम। लेकिन हम चाहते हैं कि जो भी हम काम करें हमारा पाकिस्तान में जो जो भी हमारी पॉलिसियाँ हों, आज़ाद हों, हम अपनी मर्ज़ी से सांस लें, अपनी मर्ज़ी से जिएँ, हम जहाँ दिल करे जाएँ। ये नहीं है कि हमें कोई आज बल्कि उन्होंने तस्दीक कर दिया है कि हमने ये किया था, अमेरिका ने ख़ुद माना है, अभी मेरे पास उसका लिंक आ गया है। उन्होंने कहा है कि वाकई आर्टिकल सिक्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट को स्टेप लेना चाहिए। और ये है कि ये जो ये क्या कहते हैं शहबाज शरीफ या ये लोग हैं, इनका वेंटिलेटर अमेरिका है और हमारा वेंटिलेटर जो है वो ईमान कलमा हक है ना, अल्लाह ताला पे ईमान है जो, तो इससे हमें कोई डर नहीं है। जो रात कब्र में होती है वो बाहर नहीं होती, इसलिए मरना जो है हक की राह पे मरे तो ज़्यादा अच्छी बात है, शहादत की मौत होती है। अगर बगैरती की मौत मरेंगे तो कुत्ता हमसे बेहतर, कुत्तों कुत्ते कुत्तों की मौत मरेंगे ये लोग, क्योंकि इनका ईमान इतना कमज़ोर है, ये पैसों के लिए कुछ भी कर सकते हैं और इन्होंने पैसों के लिए पूरी कौम को इन्होंने मोहताज बनाया हुआ है। खुद तो ये बगैरत हैं ही हैं, इन्होंने पूरी कौम को पीछे लगाया हुआ है कि मतलब आ, हम लोग जो है अमेरिका के बगैर सांस नहीं ले सकते, हम अमेरिका के बगैर चल नहीं सकते, अमेरिका ने वेंटिलेटर से अगर तारें खींच ली तो हमारी साँसें बंद हो जाएंगी। ऐसे नहीं है, ईमान के साथ जिए और अली अली की तरह live like Ali and die like Hussain, क्योंकि यही हमारा जज्बा है। हम मुसलमान हैं और जो मुसलमान होते हैं उनको जो है कि किसी का सहारा नहीं लेना चाहिए, सिर्फ अल्लाह का सहारा लेना चाहिए। और Imran Khan जो इतना बहादुर लीडर है, इसका सबको साथ देना चाहिए, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, अवाम सारी उसके साथ हो, क्योंकि अभी जो है वक्त है हमारे कौम को जागने का वक्त है। अगर अभी हमें आज़ादी नहीं मिलेगी, अभी हम खुद मुख्तार नहीं होंगे, तो सारी ज़िंदगी मोहताजी की ज़िंदगी होगी। तो इसे
खान साहब के इस फैसले के बारे में एक जुमला, असम्बली तहलील की।
ये तो ज़ाहिर है हमें अपने खान पे
नोबल नोबल या छक्का?
छक्का छक्का।
अच्छा, खान साहब ने छक्का मारा है।
जो छक्का मारा है उस पर पूरी कौम को फ़ख्र है और ऐसा ही होना चाहिए था। ये कह रहे हैं ना कि वो भाग गया, ऐसे नहीं है। खान साहब ने बहुत अच्छा फैसला किया, इनको नहीं आने दिया, ये नहीं आने चाहिए इक़्तिदार में, क्योंकि इन्होंने सबको ज़ेर करके रखना है, पूरी कौम को ज़ेर करके रखना है। अगर खान साहब ने ये जो कुछ भी किया है बहुत अच्छा किया है। अभी खान साहब इंशाअल्लाह अक्सरियत के साथ आएंगे और हम सारी कौम उनके साथ हैं। खान साहब
खान साहब को एक मैसेज और अवाम को एक मैसेज।
खान साहब को ये मैसेज है कि अल्लाह ताला आपको साबित कदम रखे, अल्लाह ताला दुश्मनों से आपको बचाए, अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी आपकी आपको लगाए कि आपका जो मिशन है हमारे औलाद के लिए आगे जो है ना बहुत अच्छा मुस्तकबिल है। आप में हमें ईमान नज़र आता है, आप ईमानदार इंसान हैं और आज तक हमें ईमानदार लीडर मिला नहीं। आप पहले इंसान हैं जिसे हमने पसंद किया है और मैं ज़िंदगी में पहली पार्टी में शामिल हुई हूँ और वो पीटीआई है और वो खान साहब की वजह से मैं शामिल हुई हूँ।
मैं तो जब जब भी जाता हूँ खान साहब के जलसे में या तकरीब में, आप मुझे फ्रंट लाइन पे नज़र आते हैं हर वक्त, ताज़ा दम उसी तरह। ये क्या वजह है?
इसलिए कि खान साहब ने हमें
कभी कोई तकरीब मिस भी नहीं की, क्योंकि जब भी मैं गया आप मुझे नज़र आई है।
शुक्रिया। ऐसा है कि जब भी कोई तकरीब होती है तो मेरा दिल करता है कि मैं उनके साथ साथ चलूँ और उनके जो भी अच्छे इकदाम हैं उनका साथ दूँ और कौम को बताऊँ कि वाकई मैं इनके साथ हूँ और इंशाअल्लाह मैं खान साहब के साथ मरते मरते दम तक रहूँगी, क्योंकि मैंने पहली पार्टी ज्वाइन की है और मैं इतनी खुश हूँ खान साहब के फ़ैसलों पे। खान साहब को जैसे इंशाअल्लाह कभी भी वो हारेंगे नहीं, ये मेरा ईमान है कि उनमें इतनी ताकत है, ईमान की इतनी ताकत है कि अल्लाह ताला उनके साथ था ही था, लेकिन अब पूरी अवाम उनके साथ है। और मैं फिर एक बार कहूँगी कि इसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग, जे यू आई कोई भी है, जो भी अवाम है वो मुसलमान है, उनके ज़मीर ज़िंदा है, वो खान साहब का साथ देंगे इंशाअल्लाह। और हम लोग खान साहब के लिए दिन रात अभी एक कर देंगे और खान साहब की विक्ट्री हमारी विक्ट्री है, पूरी कौम की विक्ट्री है, पूरी उम्मत मुसलमान की विक्ट्री है।
अच्छा, आपका तो ये पता चल गया है कि आपके खान के साथ जैसे आप पहले खड़ी थे आज भी खड़ी है, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि एक तरफ खान है, दूसरी तरफ पीडीएम है। अब अगर इलेक्शन हो जाते हैं, क्योंकि एक तो पी मिलन है, पीपल पार्टी है और इस तरह के जो फ़ज़लुर रहमान साहब की पार्टी है, इनका क्या आपस में ये एडजस्टमेंट करेंगे?
इनका कुछ भी नहीं हो सकता, ये ज़ीरो हो गए हैं, क्योंकि देखो सारे चोर डाकू इकट्ठे हुए हुए हैं और खान एक तरफ है और सारे चोर एक जगह पे इकट्ठे हुए हैं। इनको कौम पहचान चुकी है, कौम इन पे एतमाद नहीं करती है। इनके साथ वही चमचे शामिल हैं जो इनके टुकड़ों पे पलते हैं, जो बैंक अकाउंट में इनके साथ शामिल हैं, जो इनके करप्शन में इनके साथ शामिल हैं। बाकी जो ईमान वाले लोग हैं वो खान साहब के साथ हैं। जब से खान साहब ने ये अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लाम का परचम बुलंद किया है, इस्लामोफोबिया के लिए काम किया है, जो उन्होंने कार्टून थे हॉलैंड के उसके लिए जो किया है, मतलब Imran Khan साहब ने इस्लाम के लिए ऐसे काम कर दिए कि जिनकी ज़रूरत थी हमें, और ये लोग कुछ भी नहीं कर सकेंगे। इंशाअल्लाह Imran Khan जीतेगा और इक़्तिदार में वही होगा। अभी वो जब गया भी है तो वही है हमारे मतलब लीडर, हम उसी को मानते हैं, क्योंकि एक पहला लीडर है जिसने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लीडर माना और हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं आज से पहले किसी लीडर ने ये नहीं कहा कि हमारा लीडर जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो इसलिए शरीयत पसंद है, हम लोग मुसलमान हैं और उन्होंने औरतों को पर्दे का भी कहा, उन्होंने कुरान और सुन्नत का बताया और निसाब में उन्होंने इस्लाम की तालीम को ज़रूरी करार दे दिया। तो यही चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं और यही हमारी ज़िंदगी में काम आनी है, यही आखिरत में काम आनी है। इसलिए इससे हमारी ज़िंदगी भी अच्छी है और आखिरत भी। हम चाहते हैं कि ज़िंदगी भी ईमान के साथ हो और मौत भी ईमान के साथ हो।
आखिर में पाकिस्तान के लिए कोई मैसेज दे कि खान साहब के साथ किस तरह खड़ा रहना है, किस तरह निकलना है, ये खान साहब के लिए और आवाम के लिए आखिरी में एक मैसेज दे दें।
जी, अवाम के लिए यही मैसेज है कि खान साहब के साथ ईमान के साथ और एक जज्बे के साथ इमरान का साथ दें और इमरान खान जो है इस कौम को बचाने आया है और कायदे आज़म के बाद ये पहला लीडर है जिसने जिस पे हमें उम्मीद है कि ये पाकिस्तान को बचाएगा। तो सब लोग इमरान खान साहब का साथ दें। इमरान खान, पाक आर्मी, इनके बगैर जो है हमारे मुल्क के मुस्तकबिल की कोई गारंटी नहीं है। इसलिए इन दोनों का साथ दें और फिर मुत्तहिद हो के एक कौम हो के आप लोग चलें ताकि हम हमारी दुनिया में इज़्ज़त हो। हम हमारी दुनिया में कोई इज़्ज़त नहीं थी। भिखारी हमें ये कह रहे हैं, भिखारी ये लोग खुद हैं जिन जो अमेरिका के ग़ुलाम हैं, जिनका ईमान ही नहीं है, भिखारी ये लोग हैं। इमरान खान भिखारी नहीं है। इमरान ने अपनी कौम को बचाने के लिए जो कुछ भी किया वो उस पर हमारी पूरी कौम को फ़ख्र है।
फ़ज़ल रहमान साहब के लिए कोई मशवरा?
फ़ज़ल रहमान साहब के लिए यही मशवरा है कि आपको मौलाना कहना जुर्म है क्योंकि आपने इस्लाम के लिए कुछ भी नहीं किया और आप जब भी कोई फजूल काम होता है वो उसका बेड़ा आप उठा लेते हैं और आपने ये सारी जो पीडीएम बनाई है इसके लिए हम लोग पढ़ चुके हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसको हम दफन कर चुके हैं, इनकी सियासत ख़त्म हो गई है, ये सारे चोर डाकू हैं।